रुद्र, मेरा बेटा, मेरे बेटे को मेरे हाथ से बने पोहे बहुत ही पसंद है। वैसे तो पोहे ब्रेकफास्ट में खाए जाते हैं, लेकिन उसे पोहे इतने पसंद हैं कि मैं उसे तीनों टाइम बना के खिलाऊँगी तो वो तीनों टाइम खा लेगा। वैसे तो सबके घर में पोहे अलग अलग तरीके से बनते हैं और सबका टेस्ट भी अलग होता है। तो चलिए आज देखते हैं कि मैं पोहे कैसे बनाती हूँ। गुजरात में हम इसे बटाका पोहा बोलते हैं। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने दो कप जितना पोहा ले लिया है और एक छलनी में मैंने इसे निकाल लिया है क्योंकि हमें इसे धो लेना है। पोहा को अच्छे से धोना बहुत ही ज़रूरी है। इसे धोने में थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। अगर हम इसे थोड़ा सा ही धोएँगे मतलब कि खाली भिगा के छोड़ देंगे तो ये बहुत ही ड्राई बनेंगे। और अगर इसे ज़्यादा धो लेंगे मतलब कि ज़्यादा इसको पानी के अंदर रखेंगे तो ये सौगी भी हो सकते हैं। अगर आप चाहो तो इसे एक मिनट के लिए पानी में भिगो के रख सकते हो और तुरंत ही उसका पानी निकाल लेना है। लेकिन मैं इसे एक मिनट के लिए पानी के नीचे मतलब कि नल के नीचे धो ही लेती हूँ, क्योंकि कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मैं उसे भिगा कर भूल जाती हूँ, उसका पानी निकालना भूल जाती हूँ तो पोहे बहुत ही सौगी हो जाते हैं। तो मैंने इसे एक मिनट के लिए पानी से अच्छे से धो लिया है और उसे रख दिया है साइड में। तो चलिए अब करते हैं बाकी की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो प्याज। प्याज का टेस्ट पोहे के अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। प्याज के अंदर जो स्वीटनेस है, जो मिठास है, वो पोहे के अंदर बहुत ही अच्छी लगती है। तो अगर आप प्याज खाते हो तो प्याज ज़रूर डालिएगा, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अगर आप चाहो तो इसके अंदर और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो। मैं कभी कभार इसके अंदर कैप्सिकम, गाजर, बीन्स वगैरह भी ऐड करके वेज पोहा भी बनाती हूँ। उसी बहाने रुद्र सारी सब्जियाँ भी खा लेता है क्योंकि उसे पोहे बहुत ही पसंद है, तो वो देखता नहीं है कि इसके अंदर क्या क्या है। उसी बहाने वो खुशी खुशी सारे वेजिटेबल्स भी खा लेता है। तो चलिए यहाँ पे बातों बातों में हमारे प्याज भी अच्छे से चॉप हो चुके हैं। तो चलिए अब बारी आती है आलू की। तो आज मैं आलू और प्याज से ही पोहे बनाऊंगी। मैंने कुछ और वेजिटेबल्स नहीं लिए हैं। अगर आप चाहो, अगर आपके पास हैं तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो आलू को इस तरह मैंने स्लाइस में कट कर लिया है और उसे मैंने स्क्वायर पीसेस में कट कर लिया है। इस तरह आलू को छोटे-छोटे पीसेस में कट करने से आलू फटाफट से पक जाते हैं, कच्चे नहीं रहते हैं। इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और अब यहाँ पे मैंने ले ली है चार से पाँच मिर्च। मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं है तो मैंने ज़्यादा ली है। अगर आपके पास तीखी मिर्च है तो आप थोड़ी सी कम भी ले सकते हो। तो चलिए अब सारा चॉपिंग का काम ख़त्म हो चुका है। तो ले लेते हैं एक पैन। पैन थोड़ा सा हम बड़ा लेंगे क्योंकि पोहे मिक्स करने में आसानी रहे। चलिए गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और अब पैन के अंदर डाल देंगे दो से ढाई चम्मच भर के तेल। यहाँ पे हमने दो कप पोहा लिया है तो दो से ढाई बड़े चम्मच हम तेल ले लेंगे। इतना तेल इसमें इनफ है। चलिए अब आलू को हम पहले वॉश कर लेते हैं और उसे रख देते हैं साइड में थोड़ा सा ड्राई होने के लिए। और तेल गर्म हो रहा है तब तक थोड़े से हम तैयारी और कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट में मैंने लिया है काजू, किशमिश और थोड़ी सी मैंने ले ली है मूंगफली। काजू और किशमिश का टेस्ट पोहे में बहुत ही अच्छा लगता है। मैं हर बार नहीं डालती हूँ, कभी कभार डालती हूँ, लेकिन अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
तो थोड़े से काजू, थोड़ी सी किशमिश और थोड़ी सी मैंने मूंगफली ले ली है। सबसे पहले हम तेल गर्म हो जाए तो मूंगफली को इसके अंदर सौटे कर लेंगे, थोड़ा सा उसे फ्राई कर लेंगे। मूंगफली थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो जाए फिर उसे निकाल लेना है और फिर डाल देंगे काजू। एकदम लो फ्लेम पे हमें इन दोनों को फ्राई कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हमारे काजू भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं और अब गरम तेल के अंदर मैंने डाल दी है एक चम्मच भर के राई। राई इधर उधर उड़े नहीं इसलिए मैंने इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया था। और अब इसके अंदर डाल दिया है मैंने एक चम्मच भर के ज़ीरा। और ज़ीरा फूट जाए तब उसके अंदर डाल देंगे आलू। आलू के ऊपर थोड़ा सा हम नमक छिड़क देंगे ताकि आलू जल्दी से पक जाए। और अब नमक और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। लो फ्लेम पे हमें इसे पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट में ही हमारे आलू अच्छे से पक गए हैं। कई लोग आलू को बॉईल करके भी डालते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से आलू को फ्राई करके लोगे तो पोहे में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो चलिए अब आलू के अंदर ऐड कर देते हैं प्याज और हरी मिर्च। गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे और कंटिन्यूसली चलाते हुए हमें प्याज को पका लेना है। प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तब तक उसे हमें पका लेना है। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे किशमिश। किशमिश थोड़ी सी फूल जाए फिर उसके अंदर ऐड कर देंगे आधा चम्मच भर के हल्दी। हल्दी अभी ऐड करने से हल्दी का कच्चापन दूर हो जाता है और पोहे में बहुत ही बढ़िया कलर आता है। तो चलिए यहाँ पे हमारा पोहा भी एकदम रेडी है। आप देख सकते हो कि पोहा का एक एक दाना एकदम अलग हो गया है, एक दूसरे से चिपका भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं है। और अब पोहे के अंदर मैंने डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक मीडियम साइज़ का नींबू इसके अंदर मैंने निचोड़ दिया है और दो से तीन चम्मच भर के मैंने डाल दी है पिसी हुई चीनी और लास्ट में मैंने डाला है दो चम्मच भर के सौंफ का पाउडर। सौंफ का पाउडर आप ज़रूर डालिएगा, इसे स्किप मत करिएगा क्योंकि इससे पोहे के अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए काजू और मूंगफली और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार इसे टेस्ट करके देख लेंगे, कुछ कम ज़्यादा आपको लगे तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो चलिए अब इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इसे थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे अनार के दाने, धनिया पत्ती और सेव से, ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि पोहे का कलर कितना बढ़िया आया है, उसका टेक्सचर भी बहुत बढ़िया है, एकदम सौकी भी नहीं है और एकदम ड्राई भी नहीं है, एकदम परफेक्ट पोहा हमारा बनके रेडी है। तो आप भी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखोगे तो आपका भी पोहा एकदम परफेक्ट बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ये लीजिए Gujarati Style बटाका पोहा एकदम रेडी है, चालो टूटी पड़ो। तो आपको आज की recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर recipe पसंद आई है तो please लाइक कर दीजिएगा और हाँ, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।
दिखाओ।
चल खावा।